गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम एलएलबी फ़र्स्ट ईयर के सब्जेक्ट अपकृत विधि के अंतर्गत विकेरियस लाइबिलिटी का अध्ययन करेंगे। विकेरियस लाइबिलिटी प्रतिनिधिक दायित्व के अंतर्गत आज हम स्टेट के प्रतिनिधित्व दायित्व की चर्चा करेंगे, अर्थात राज्य का प्रतिनिधित्व दायित्व, vicarious liability of state. प्रतिनिधिक दायित्व के संबंध में जहाँ एक व्यक्ति के द्वारा किए गए अपकृत्यपूर्ण कार्य के लिए दूसरे व्यक्ति को जिम्मेदार उत्तरदायी ठहराया जाता है, ऐसी स्थिति में यहाँ एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जिस प्रकार से सेवक के द्वारा किए गए कार्य के लिए स्वामी को उत्तरदायी ठहराया जाता है, एक व्यक्ति के कार्य के लिए दूसरे व्यक्ति को जिम्मेदार ठहराया जाता है, क्या उसी प्रकार राज्य को भी अपने कर्मचारियों या सेवकों के द्वारा नियोजन के दौरान किए गए अपकृत्यपूर्ण कार्य के लिए जिम्मेदार ठहराया जाएगा और जिम्मेदार ठहराया जाएगा तो किस सीमा तक? देखिए, इस विषय में बात करें तो भारतीय विधि आंग्ल विधि के सिद्धांतों पर आधारित है। कॉमन लॉ में पहले यह सिद्धांत था कि राजा न्याय का स्रोत है तथा राजा अपकृत कर ही नहीं सकता। King can do no wrong की एक कहावत थी। राजा सभी दायित्वों से मुक्त था, राजा कोई गलत कार्य कर नहीं सकता था, इस प्रकार की एक कहावत थी, धारणा थी। अपकृत्य के अंतर्गत करने वाला व्यक्ति स्वयं जिम्मेदार होता था, उत्तरदायी होता था, राजा मुक्त होता था। परंतु इंग्लैंड की इस कॉमन लॉ में क्रांतिकारी परिवर्तन आया तथा crown presidency act, crown proceeding act 1947 के पारित होने के पश्चात सम्राट अपने सेवकों द्वारा किए गए अपकृत्य से किसी को होने वाली क्षति के लिए उसी प्रकार उत्तरदायी माना जाने लगा जिस प्रकार एक व्यक्तिगत स्वामी। लेकिन भारत की बात करें तो भारत में क्राउन प्रोसीडिंग एक्ट 1947 जैसा कोई अधिनियम नहीं है। भारत की बात करें तो यहाँ पर दो स्थिति हैं, एक अठारह सौ अट्ठावन से पूर्व और एक पश्चात की, और उसके बाद में आज़ादी के पश्चात संविधान के निर्माण होने के पश्चात की। अठारह सौ अट्ठावन से पूर्व भारत देश में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी भी उसी प्रकार प्रतिनिधिक दायित्व के हकदार थी जिस प्रकार एक सेवक के कार्य के लिए स्वामी। और अठारह सौ अट्ठावन के पश्चात की बात करें तो भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत भारत राज्य के सचिव पर अपने कर्मचारियों के द्वारा नियोजन के अनुक्रम में किए गए दोषपूर्ण कार्यों के लिए वाद चलाया जा सकता था। और इसी प्रकार से अठारह सौ अट्ठावन से पूर्व ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर भी वाद चलाया जा सकता था। भारत के आज़ादी के पश्चात संविधान का निर्माण होने के बाद संविधान के अनुच्छेद 300 के अंतर्गत भारत सरकार और राज्य सरकार को आर्टिकल 300 के अंतर्गत विधिक व्यक्ति माना गया। इसके अंतर्गत अब भारत सरकार किसी पर व्यक्ति के विरुद्ध भारत संघ के नाम से वाद, सिविल वाद चला सकती है और कोई पर व्यक्ति भारत संघ के विरुद्ध भी वाद चला सकता है। इसी प्रकार राज्य का भी दायित्व है। राज्य भी किसी पर व्यक्ति के विरुद्ध वाद चला सकता है और कोई दूसरा व्यक्ति पर व्यक्ति स्टेट के विरुद्ध भी वाद चला सकता है। ये स्थिति इसलिए कि आर्टिकल 300 के अंतर्गत भारत सरकार और राज्य सरकार को या स्टेट को विधिक व्यक्ति माना गया है। भारत सरकार भारत संघ के नाम से वाद चला सकती है, उसके विरुद्ध वाद चलाया जा सकता है। राज्य सरकार राज्य संघ के नाम राज्य सरकार के नाम से वाद चला सकता है और उसके विरुद्ध वाद चलाया जा सकता है, क्योंकि आर्टिकल 300 के अंतर्गत इनको विधिक व्यक्तित्व का दर्जा दिया गया है। लेकिन ऐसी कोई विधिक कार्रवाइयाँ लंबित हैं, कब लंबित हैं? संविधान लागू होने के पास या जो संविधान लागू होने से पहले से चल रही है। ऐसी विधिक कार्रवाइयाँ लंबित हैं जिसमें भारतीय अधिराज्य एक पक्षकार है, तो उन कार्रवाइयों में उस अधिराज्य के स्थान पर भारत संघ को प्रतिस्थापित किया जाएगा। या कोई ऐसी विधिक कार्रवाइयाँ लंबित हैं जिसमें कोई सूबा या भारतीय राज्य पक्षकार है, तो उस सूबा या राज्य के स्थान पर राज्य को प्रतिस्थापित किया जाएगा। इस प्रकार से भारत सरकार और राज्य सरकार के प्रतिनिधित्व दायित्व के बारे में हमने चर्चा की। इस संबंध में हम कुछ मामलों की चर्चा करें तो उसमें सर्वप्रथम स्टेट ऑफ राजस्थान बनाम श्रीमती विधावती ए I R उन्नीस सौ बासठ सुप्रीम कोर्ट का एक मामला है, बहुत ही प्रचलित मामला है। इस मामले में जिला कलेक्टर के इस्तेमाल के लिए एक सरकारी जीप गाड़ी थी। जब ड्राइवर वर्कशॉप से मरम्मत करवाकर तेजी से गाड़ी ला रहा था, तब जीप एक पैदल यात्री से टकरा गई, जिसके कारण पैदल यात्री बुरी तरह से घायल हो गया और बाद में उसकी मृत्यु भी हो गई। मृतक की पत्नी श्रीमती विधावती ने राजस्थान सरकार पर मुकदमा चलाया, जिसमें उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि राजस्थान सरकार अपने नौकर, ड्राइवर द्वारा किए गए अपकृत्य के लिए उसी प्रकार उत्तरदायी है जिस प्रकार कोई स्वामी अपने सेवक द्वारा सेवा काल में किए गए अपकृत्य के लिए उत्तरदायी होता है। ऐसे ही हम, ये एक स्टेट गवर्नमेंट का मामला है, इसी प्रकार हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो यूनियन ऑफ इंडिया अर्थात भारत संघ बनाम सविता शर्मा का एक मामला है। इस मामले में क्या फैक्ट है, देखिए इस वाद में एक सैनिक मोटरयान से सेना के सिपाही एक स्थान से दूसरे स्थान पर लाए जा रहे थे। ड्राइवर की असावधानी से मोटरयान एक टेंपो से टकरा गया, जिससे टेंपो के, टेंपो में सवार एक यात्री सविता शर्मा के पैर में काफ़ी चोट लगी और बाद में चलकर पैर को घुटने के स्थान से काटना पड़ा। उसने यूनियन ऑफ इंडिया के विरुद्ध, क्योंकि सेनायान का जो ड्राइवर है वह सेंट्रल गवर्नमेंट का सेवक था, इसलिए यूनियन ऑफ इंडिया के विरुद्ध क्षतिपूर्ति का वाद दायर किया और न्यायालय ने क्षतिपूर्ति के लिए उत्तरदायी माना और याचिकाकर्ता सविता शर्मा को क्षतिपूर्ति की राशि प्रदान की गई। इस प्रकार से हमने राज्य के प्रतिनिधित्व दायित्व अर्थात सेवा काल के दौरान सेवक या कर्मचारियों के द्वारा किए गए कार्य के लिए सरकार की जिम्मेदारी के बारे में हमने चर्चा की, अध्ययन किया। मेरे विचार से ये वीडियो के माध्यम से आप ज़रूर लाभान्वित होंगे। अगले वीडियो में वापस मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।